हैं। और मैं इसको एक ऐतिहासिक घटना नहीं मानता हूँ इसको एक पौराणिक घटना मानता हूँ जो कि जैसा आपने कहा कि लगभग 20 और 21वीं हमारी पीढ़ी है। 20 पीढ़ियों ने जो बलिदान दिया है उसके बाद आज ये सुखमय दिन देखने को मिला है। तो चूंकि हम कवि हैं और कविताओं में अपनी बात करते हैं मैं सीधा सीधा जोड़ता हूँ और भगवान प्रभु श्री राम के चरणों में नतमस्तक होते हुए कुछ पंक्तियाँ आपके बीच में अपने दिल के उद्गार कि दुल्हन जैसा सज गया नगर अयोध्या धाम।
वाह।
दुल्हन जैसा सज गया नगर अयोध्या धाम और धरती से आकाश तक गूंजे जय श्री राम।
जय श्री राम।
धरती से आकाश तक गूंजे जय श्री राम। अरे गूंजे जय श्री राम प्रफुल्लित है नर नारी। आ गए प्रभु राम छटा है अद्भुत प्यारी। और नाच रहे हैं लोग थिरकता है सबका मन। नाच रहे हैं लोग थिरकता है सबका मन।
वाह।
और सज धज कर तैयार अवध है जैसे दुल्हन।
वाह क्या बात है।
तो निश्चित रूप से न केवल अवध न केवल देश अपनी पूरे विश्व में जहाँ जहाँ हमारे सनातनी है सब हर्षमय है।
हम्म।
चार पंक्तियाँ भगवान श्री प्रभु राम को समर्पित करना चाहता हूँ कि राम हृदय में मुस्काते हैं धड़कन में बसते सबके।
हो जाए इरशाद। जी।
राम हृदय में मुस्काते हैं धड़कन में बसते सबके। धर्म जाति मजहब से हटकर चाहे हो कितने तबके। राम हमारी श्रद्धा ममता करुणा के अद्भुत धाम है। मन से यदि निकले रावण तो सबके मन में राम है। तो जल में थल में नभ मंडल में राम दिखाई देते हैं। तन में तृण में जड़ संगम में राम गवाही देते हैं। नीर तीर और समीर में राम ही राम समाये हैं।
क्या बात है।
ऐसी कोई ठोर नहीं जहाँ राम जी न छाए हैं। तो निश्चित रूप से आज पूरे विश्व में पूरे ब्रह्मांड में भगवान श्री राम के जयकारे की गूंज है और मन बहुत हर्षित है प्रफुल्लित है आनंदित है और नृत्य करने का मन कर रहा है स्वप्निल जी।